हलो फ्रेंड्स तुदा स्वागत है अपने यूटूब चैनल एजुकेशनल न्यूज के बिदाओत सबसे खतनाक वाले न्यूज में तो मैं आज आप लोग को बताऊंगा पटना विमेंस कॉलेज के जो भी समेस्टर फी है उसमें कोई बरहोतरी नहीं किया गया बहुत है बहुत बड़ी अपडेट है पटना विमेंस कॉलेज के जो भी स्टूडेंट इस बार एडमिसान लेने के लिए रेडी है क्लास 12 पास होकर वे लोगे सोच रहे कि अगर पटना विमेंस कॉलेज में एडमिसान लेंगी तो इतना इतना फील आएगा तो मैं आपको बता द में एक ही पल में ठीक है क्योंकि और आप लोग में एक चीज और बता दूंगा और इस चीज को बताने से पहले मैं आप लोग क्या करता हूं विम्स को दिखाता हूं मैं उसी न्यूज से आप लोगो क्या देदूंगा प्रूब देदूंगा तो चलिए लेट्स बीगन न्यूज दोस्तु आप लोगो स्क्रीन पर देख पा रहे होगे इस वाले कॉर्णर में आप लोगो साफ साफ दिख रहा है कि सेशन बाइस तेस में पटना म कॉलेज में एडमिसन लेना चाहते हैं उनके लिए क्या है सुनारा मौका और एक माई तक और एक चीज़ और मैं बता दू कि जो भी स्टूडेंट सी बीएसी से हैं उन लोगो का कई एक्जाम क्या है अभी लटका पड़ा हुआ तो उन लोगो का क्या रहेगा फॉर्म फिल कर दिया या कॉलेज के ओफिस्यल वेब साइट पे ठीक है तो पड़ते हैं पड़ना विमन्स कॉलेज इस साल फिस में नहीं होगे बरहोत्री मैंने पहला ही बताया था कि पड़ना विमन्स कॉलेज में इस वर्स क्या हो जाएगी आप लोगो कोई भी किसी भी चाहे हुआ यूजी हो चाहे वह पीजी एडिमिसन हो बाइस तेस में कोई भी समेश्टर फिमें बरहोत्री नहीं किया जाएगा ठीक है तो इसके जानकारी लेते हैं पूरी ठीक है तो यहां पे देख सकते हैं मैं थोड़ा सा जूम कर दता हूं गाइस तो आप लोगो स्क्रीन पच्छ से जाड़िय किया जाएगा वही यूजी यानि कि अंदर ग्रेजुएट जो इस वर्स क्लास त्वैस्ट पास एवे लोग अपना इडुमिंसन पट्ना विमिंस्कॉलेजी में में एडिमिंसन ले सकते हैं और पीजई यानि के पोस्ट ग्रेजिये यानि के जो ग्रेजिशन नहीं हुई है तो उनको क्या होगा उनकी परिशाएं रहेगी लेकिन छात्राएं आवेधन क्या कर सकते हैं कर सकेगे ठीक गाई तो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है से बीसे टुडेंट है या वेकेसनल कोर्स और पीजी के नौ भी सोग के लिए नामंकन फॉर्म भरे जाएंगे ठीक है पूरी की पूरी यहाँ पर लिस्ट दे दे गया है और कॉलेज के परचार डॉक्टर सिस्टम मारिया रस्मी ने बताया कि नया सतर में आवेदन फॉर्म को एक माई से क्या कर दिया जाएगा जारी कर दिया जाएगा इस साल फॉर्म फिस में बरहुतरी नहीं की जाएगे ठीक है गाईश तो यहाँ पर देख सकते इस बार जो एडमिसन होने वाला है पत्ना विमेंस कोलेज में किसके बेसिस पे एडमिसन होने वाला है तो एंट्रांस के बेसिस पे होने वाला है तो साब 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 स्क्रीन पर दिख रहा है कि एंट्रांस ट्रेस्ट के आधार पर नमंकन पत्ना विमन्स स्कॉलर्ज द्वारा आयोजित एंड ट्रांस ट्रेस्ट के आधार पर नमंकन किया जाएगा टेस्ट के बाद भी से, वाइज स्कॉलर्ज द्वारा मेरिट लिस्ट यार की जाएगा और फिर नमंकन के परकिरिया जुलाई तक पूरी होगी अगस्त से नए सेसन के परहाई होगी पिछले साल बारह होई की पड़िछा देर होने और परिणाम से आने का नमंकन परकिरिया में देरी होई थी तो गाइज आप लोग करमर कस लिजिए और जो भी स्टूडेंट पटना विरन स्कॉलर्ज में एडमिसन लेना चाहते हैं वे लोग रेडि हो जाएए एक मैसे क्या हो जाएगा आप लोग का एडमिसन फॉर्म सुरू हो जाएगा तो गाइज अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए होगे तब फटा फट चैनल को सबस्क्राइब कर जिए और बेल आइकन को प्रेस कोई तो मिलते हैं नेक्स्ट डेइज